दोस्तों बात का बतंगड़ कैसा बनता है आप लोग Arshad Warsi के उस स्टेटमेंट से ही देख सकते हो। भाई साहब यहाँ पे कह सकते हैं कि फुल ऑन क्रिटिसाइज तो हो ही रहा है, अब बड़े नामची लोग भी दोस्तों फ्रंट फुट में आ गए हैं। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका, स्वागत है आपका दोस्तों हमारे एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में। बेसिकली गाइस देखो, काफ़ी लंबे समय से साउथ वर्सेस Bollywood हो रहा है और कहीं ना कहीं 2022 में दोस्तों हमको इसका नमूना देखने को मिला था, जब Bollywood बिल्कुल ही गड्ढे में गया हुआ था, रीमेक के रीमेक पे रीमेक और जो बड़ी मूवी आ रही थी वो फ्लॉप हो रही थी। इवन दोस्तों उसी साल दो दो एक नहीं दो साउथ की हज़ार करोड़ी दोस्तों मूवी आई थी। एक तो आपको पता है के जी एफ और एक ट्रिपल आर, दोनों ही कुछ दो महीने के अंतराल में दोस्तों आए, तो दोनों ने ही हज़ार करोड़ ठोक के निकाले थे और लोग कह रहे थे कि Bollywood की अब वापसी कभी नहीं होगी। और उसी साल कांतारा जैसी, इवन दोस्तों आप लोग कह सकते हो कार्तिकेय टू जैसी, इवन गाइज यहाँ पे एक और मूवी थी वो डॉग वाली, मैं नाम भूल रहा हूँ, आप लोग मुझे बताना। उन मूवीज़ ने लोगों के दिमाग में एक अच्छा गाइज असर छोड़ा था, एक सिनेमैटिक एक्सपीरियंस दिया था और Bollywood का गेम ओवर लग रहा था, वो वक्त था। तो गाइज़ यहाँ पे Bollywood Vs South उसी से हो रहा है। हालांकि फिर जाके गाइज़ Bollywood ने भी वापसी की, 2023 में एक से एक मूवियाँ आई, लाइक पठान, जवान, इन दोनों ने तो हज़ार करोड़ किए थे। इवन साढ़े नौ सौ करोड़ एनिमल ने किए थे, हालांकि उसमें भी साउथ का योगदान था, साउथ के डायरेक्टर थे। गदर और भी कई मूवी थे गाइज जिन्होंने बहुत अच्छा बिजनेस किया था। तो Bollywood साउथ, साउथ Bollywood, ये गाइज चलता रहता है। कहीं ना कहीं दोस्तों देखो, कहीं ना कहीं यहाँ पे काफ़ी सारे लोग जो हैं जो Bollywood से नफरत करते हैं और बहुत से लोग हैं जो साउथ की मूवीज़ को पसंद नहीं करते। लेकिन यहाँ पे लोग भूल जाते हैं कि साउथ हो या फिर हो Bollywood, यहाँ पे है तो इंडियन मूवीज़ ही। अमेरिका में ऐसा नहीं है कि कुछ मूवी कैलिफोर्निया की है, कुछ मूवी टेक्सास की है या फिर कुछ वाशिंगटन डीसी की है, ऐसा नहीं है भाई। वहाँ पे नॉर्थ साउथ नहीं है, एक ही है, इंग्लिश वर्जन और अमेरिकन मूवी। तो गाइस यहाँ पे लैंग्वेज वैसे डिफरेंट हो सकते हैं, लेकिन यहाँ इंडियन मूवीज़ अगर आप लोग कहो तो ये सही होगा। और मुझे लगता है कि ये साउथ और नॉर्थ का डिबेट ख़त्म होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे देखो भाई, जब तक आ, साउथ और नॉर्थ नहीं होगा तब तक गाइस लाइमलाइट नहीं मिलेगा, तब तक बिजनेस नहीं होगा, जब तक बाइकआउट नहीं होगा तब तक गाइस यहाँ पे खेल शुरू नहीं होगा। काफ़ी सारे लोग कहते हैं कि साउथ के जो जो मेकर्स हैं, साउथ के जो प्रोडक्शन हाउस हैं, वो Bollywood को ट्रोल करते हैं और पेड पीआर करवाते हैं ताकि Bollywood की मूवीज़ ना चले और उनकी मूवी हिंदी में डब होकर अच्छी कमाई करें। काफ़ी सारे गाइज ऐसे लोग बोलते हैं कि साउथ जो जो Bollywood के लोग हैं वो ऐसा पीआर करवाते हैं साउथ के ख़िलाफ़। अब इसके पीछे की सच्चाई क्या है भाई पता नहीं, लेकिन यहाँ पे अब गाइज एक नया मुद्दा सामने आ चुका है और वो है none other than Arshad Warsi का। Arshad Warsi ने दोस्तों आ, कह सकते हैं कि लाइमलाइट में आने के लिए ऐसा किया, या फिर हकीकत में दोस्तों उनके अपने पर्सनल वर्ड्स थे जो उन्होंने kalki में Prabhas के रोल को ऐसा जोकर दोस्तों साबित किया, मतलब बोला, और कहीं ना कहीं दोस्तों उनको वो मूवी बेकार लगी। आ, कह सकते हैं कि वो कह रहे थे कि mad max mad max movie का भयात मजाक कर दिया इन लोगों ने।
अब देखो भाई यहाँ मैंने भी देखी है भाई kalki, मुझे इंप्रेसिव लगी, अच्छी लगी, एक अलग सिनेमा देखा हमने। अब वो उनके पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यूज़ हो सकते हैं, लेकिन गाइज ये प्रोफेशनल करियर है इनका, वो है औहदा, ये आ, किसी और स्टार का कास्ट का ऐसे पब्लिकली बेइज्जती या फिर उनको क्रिटिसाइज़ नहीं कर सकते। आप मूवी को क्रिटिसाइज़ कर सकते हो, लेकिन ऐसा कहना ये बहुत बेकार था कि भाई Prabhas जोकर है। ये काफ़ी लाखों करोड़ों लोगों के दिल की धड़कन है भाई Prabhas. तो सुधीर बाबू ने गाइस उनका बचाव किया और उनके ट्वीट आप लोग देख सकते हो। और यहाँ पे कह सकते हैं कि दोस्तों उन्होंने उनको खरी खोटी सुनाई और यहाँ पे और भी कुछ बोला, जो कि गाइस देखो अब यहाँ पे अब लाइन से गाइस इसके ऊपर कई कई जो बड़े नाम हैं उनके ऊपर से दोस्तों ये आ, ये उनके मतलब मुंह से अब Arshad Warsi की खिंचाई चल रही है और वो उनकी कह के ले रहे हैं। लेकिन इसी के बीच दोस्तों, इसी के बीच कुछ वीडियोस, कुछ कुछ स्टेटमेंट दोस्तों यहाँ साउथ के जो बड़े बड़े नामचीन लोग हैं उनके भी दोस्तों सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में चल रहे हैं। लाइक सबसे बड़ा नाम तो यहाँ पे एस एस राजामौली का है, फिर महेश बाबू का है, उसके बाद हैदराबाद के मंत्री का भी है, जो कि एनिमल के स्पेशल स्क्रीनिंग, माफ़ करना, वो जो आ, होता है ना गाइस रिलीज़ से पहले, तो गाइस वहाँ पे कहा था कि अब कुछ दिनों बाद तेलुगु ही सब जगह चलेगा, जो साउथ है वो हर जगह गाइस चलेगा। तो गाइस यहाँ पे अब उसको भी सामने लाया जा रहा है। और यहाँ जो एस एस राजामौली की दोस्तों जो इंटरव्यू है वो तो काफ़ी तेज़ी से वायरल हो रहा है,
హృతిక్ రోషన్ ఎందుకు పనిచేయడు? తెలుగు సినిమాని Bollywood లెవెల్ దాటి ఇంగ్లీష్ సినిమా లెవెల్ తీసుకెళ్లిన మెహర్ రమేష్ గారికి.
जिसमें शायद वो बिल्ला के स्क्रीनिंग में पहुँचे थे या फिर उसके मे बी शायद ट्रेलर रिलीज़ टाइम के वक्त, और उस उन्होंने कहा था कि ऋतिक रोशन कुछ नहीं है फ्रंट ऑफ Prabhas. जना इस ऋतिक रोशन आ, कह सकते हैं कि दोस्तों ऋतिक रोशन के बारे में उन्होंने इस बात ये बात कही थी। हालांकि उस वक्त इतना गाइस साउथ की मूवी चलती नहीं थी, लेकिन बाहुबली के बाद से साउथ की मूवी चलना शुरू हुई है। लेकिन यहाँ पे जो लोग हैं वो ये भी कह रहे हैं कि अगर आ यहाँ पे Arshad Warsi ने ऐसा कहा है, हालांकि Arshad Warsi के दोस्तों हम लोग बात करें तो हम लोग मजबूरी समझ सकते हैं कि वो इसलिए क्योंकि देखो भाई Arshad Warsi की कोई मूवी चल नहीं रही, वो इतने गाइज लाइमलाइट में है नहीं अभी तक। जितने भी गाइज मतलब यहाँ पब्लिसिटी उनको मिली होगी अपनी मूवी के लिए, उससे ज़्यादा उनको Prabhas के स्टेटमेंट से मिल गई। और उनकी मूवी भी आने वाली है अक्षय कुमार के साथ, और वो भी रिलीज़ हो रही है भाई राजा साहब के साथ 10 अप्रैल। मज़ा आएगा गाइस, इस क्लैश में असली मज़ा आएगा, औधे वाला, मतलब गाइस कह सकते हैं कि अकड़ वाली। देखते हैं कि कौन जीतता है, क्योंकि यहाँ देखो साउथ में तो भाई राजा साहब फाड़ देगी, लेकिन अब नॉर्थ में भी दोस्तों राजा साहब को यहाँ पे इसको बीट करना होगा। हालांकि अगर हम लोग यहाँ Prabhas की बात करते तो वो साउथ के भी और नॉर्थ के दोनों के गाइस स्टार हैं, दोनों के राजा हैं। अब देखते हैं कि भाई ये दोनों जो हैं Arshad Warsi और अक्षय कुमार कैसे राजा साहब को रोकते हैं।
तो कंट्रोवर्सी तो काफ़ी हो गई है। लेकिन गाइज यहाँ पे एस एच राजामौली का वो जो इंटरव्यू है ये एक Bollywood के जो लवर्स हैं वो दिखा रहे हैं। इवन गाइज यहाँ पे Bollywood कांट अफोर्ड मी इस तरीके के वर्ड्स कुछ यूज़ किए थे नन अदर देन किसने, आपको पता होगा महेश बाबू ने, जब उनसे पूछा गया था मेजर मूवी के स्क्रीनिंग के वक्त क्या आप Bollywood में कभी काम करोगे, तो उन्होंने कहा Bollywood कांट अफोर्ड मी, ऐसा करके गाइस कुछ उन्होंने बात कही थी। हालांकि बहुत से ऐसे स्टार हैं जो जोड़ने वाली बात करते हैं, लाइक शाहरुख खान ने दोस्तों साउथ के कंटेंट की, उनके ज़मीन से जुड़ी स्टोरी की तारीफ़ की है और उन्होंने ये बात कहा है कि आप आप साउथ और Bollywood नहीं कह सकते, ये हम एक हैं इंडियन इंडस्ट्री। तो गाइस अगर बड़े स्टार से इस तरीके के वर्ड्स आते तो काफ़ी अच्छा लगता है सुनने में। सलमान खान ने भी कई, कई बार कह चुके हैं, आमिर खान भी दोस्तों रिस्पेक्ट करते हैं साउथ की स्टोरीज़ की। और गाइस यहाँ पे साउथ में अगर हम लोग नानी की बात करते हैं तो नानी ने भी दोस्तों कहा था कि पठान हमारे यहाँ की मूवी है और दशहरा आपके यहाँ की मूवी है, पुष्पा आपके यहाँ की मूवी है, तो अब यहाँ नहीं चलेगा नॉर्थ और साउथ। लेकिन गाइस यहाँ Arshad Warsi की ये जो बातें हैं ये काफ़ी सारे लोगों को सही लग रहा है। काफ़ी सारे लोग कह रहे हैं कि ये पब्लिकली आके आप किसी बड़े स्टार को ऐसा जोकर अगर कहोगे तो खरी खोटी तो सुननी होगी। लेकिन मैं गाइस आपसे पूछना चाहता हूँ कि साउथ की ये जो वीडियोस वायरल हो रहे हैं, एस एस राजामौली ने ऋतिक रोशन के बारे में जो बातें कही हैं, इससे आप लोग कितने इत्तेफाक रखते हो बताना ज़रूर। और समय समय पे गाइस मुझे लगता है कि यहाँ पे जो बड़े बड़े जो स्टार्स हैं उनको अपनी गलती के एहसास होता होगा, तो एस एस राजामौली को भी होता होगा। और मैं भी शायद एस एस राजामौली ऋतिक रोशन के साथ ही गाइस शायद आगे जाके कभी भविष्य में मूवी बनाए तो मज़ा आएगा। बताओ क्या है कहना, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।